Veracity News में आपका स्वागत है। मैं हूं नासिर अली। इस वक्त Jammu यूनिवर्सिटी में हूं मैं और आपको पता होगा कि यहाँ चार दिवसीय अंतरनाद north zone inter university festival चल रहा है, जिसमें नियर अबाउट 18 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ जो है वो पार्टिसिपेट कर रही है। और आपको ये बता दें कि पंजाब से ही कम से कम 11 यूनिवर्सिटी जो है वो पार्टिसिपेट कर रही हैं। इस वक्त हमारे साथ Punjab Technical University के कुछ स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर कंपटीशन के लिए आए हुए हैं और डिफरेंट किस्म का जो आर्ट है, जो हुनर है, जो फ़न है अपने पास रखते हैं। आइए इनसे मिलाते हैं आपको और जानने की कोशिश करते हैं कि कहाँ तक जो है वो इन्होंने अभी तक परफॉर्म किया है और क्या कुछ जो है वो इनका अगला विजन है। आपका स्वागत है। हमारे साथ सबसे पहले यहाँ पर मयंक जी है। मयंक जी, हमने पीछे भी देखा था आपने जो परफॉर्म किया यहाँ पे, जो गज़ल आपने परफॉर्म की। पहले तो आ, मैं आपको कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा। कैसा रहा आपको Jammu यूनिवर्सिटी के अंदर का ये सफ़र?
Jammu यूनिवर्सिटी का सफ़र जी बहुत अच्छा है, अभी अभी तक तो बहुत अच्छा रहा है, आगे भी रहेगा। अपने अभी क्लासिकल मैंने परफॉर्म किया, आज हम हमारी ग्रुप सॉन्ग की परफॉर्मेंस है। तो बस यही है कि ये जो सा स्टेज है ना, यहाँ पे आके पता लगता है कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, आगे कितना कंपटीशन है, कितना टफ कंपटीशन है। और साथ में मेन बात जो सी है, देखो हार जीत से हमें कोई मतलब नहीं है। यहाँ से जो हम लेके जाएंगे, एक तो मेमोरीज अपनी, दूसरा हमारा एक्सपीरियंस और तीसरा हमारा कॉन्फिडेंस। मतलब कि यहाँ स्टेज पे आके हमारा कॉन्फिडेंस और बूस्ट अप हो जाता है कि हाँ भी आगे हम कैसे परफॉर्म करेंगे, क्या करेंगे। बाकी अगर Jammu की बात करें तो Jammu तो मतलब कि बहुत ही अच्छा लगा हमें यहाँ पे आके, बहुत ही फ्रेंडली इन्वायरमेंट है, बहुत ही अच्छी वाइब्स हैं यहाँ की।
पंजाब का और Jammu का कल्चर जो है वो ऑलमोस्ट मिलता है, डोगरी और पंजाबी में मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको बूस्टअप मिला, इस का बेनिफिट आपको मिल रहा है कहीं पे?
बिल्कुल बिल्कुल सर, बेनिफिट मिल रहा है। जैसे अगर हम सपोज़ करो कि हम किसी और शहर में जाते हैं जहाँ पे कि बातें हमारी समझाना मुश्किल हो जाती हैं, तो अगर यहाँ यहाँ पे मतलब कि ना कैसे बताऊँ, बहुत ही फ्रेंडली लोग हैं, मतलब कि समझ जाते हैं हमारी बातें, जल्दी समझ जाते हैं, अच्छा लग रहा है।
Jammu घूमना पसंद करते हैं आप?
हाँ जी, हाँ जी, ज़रूर।
ठीक है, थैंक यू वेरी मच. आपका सर नाम क्या है?
सचिन।
सचिन। सचिन जी, आप तो अभी उभरते हुए सितारे हैं, कहीं ना कहीं आपको डिफ़िकल्ट तो लगता ही होगा स्टेज पे परफॉर्म करना, लेकिन Jammu में क्या लगता है आपको कि आपके लेवल का कुछ कंपटीशन है यहाँ, या पंजाब के मुकाबले में Jammu जो है वो अभी बहुत ज़्यादा पीछे ही है?
सर कंपटीशन तो सभी अपनी अपनी मेहनत करके आए हैं, कंपटीशन तो है यहाँ पे, और बाकी जिस जिसकी मेहनत है वो देखेगा। हमने अपनी परफॉर्मेंस देनी थी, हमने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, बाकी देखो क्या होता है रिजल्ट में। हाँ जी, पंजाब तो आधा आया हुआ, पंजाब की सारी यूनिवर्सिटी आई, कंपटीशन तो हार्ड है। हाँ जी सर।
ठीक ठीक। यहाँ नॉर्थ जोन है तो Jammu कश्मीर की भी कुछ यूनिवर्सिटी जो है वो आपके साथ है। आपको क्या लगा, मतलब यहाँ के लोगों की परफॉर्मेंस देख करके आपको लगा कि Jammu कश्मीर जो है वो इस स्थिति में या इस पोजीशन में है कि वो कहीं पे भी स्टैंड ले सकता है वर्ल्ड ओवर?
बिल्कुल सर, वो भी मेहनत करके आए, बहुत अच्छा परफॉर्म किया उन्होंने भी, हमने सुनी सारी परफॉर्मेंस, टफ कंपटीशन दिया उन्होंने भी बहुत, सभी मेहनत करके आए, बहुत अच्छा तबला बजाया सभी ने, सभी बहुत अच्छा बजा रहे हैं। हाँ।
क्या स्पेशलिटी है?
सिंगिंग वैसे करते हैं हम ग्रुप सिंगिंग वगैरह जैसे करते हैं और भी कई वैसे ही पंजाबी गाना जैसे हो गया हिंदी वेस्टर्न गा लेते हैं वैसे सारा।
जी। वो तो ठीक है।
हाँ जी।
कोई ना कोई ऐसा जो है वो एक आर्ट होता है जिसमें जिसमें आदमी जो है वो थोड़ा बहुत महारत ज़्यादा रखता है तो
जैसे वेस्टर्न में आ जाता है जैसे वेस्टर्न में हिंदी। हाँ या हिंदी हिंदी सॉन्ग वेस्टर्न में हिंदी सॉन्ग हो गए।
ठीक ठीक। यहाँ Jammu में आकर के आपने परफॉर्म किया अभी तक तो कितना आपको रिस्पांस मिला?
हाँ बस अभी
आपको क्या लगता है कि मतलब जो जिसमें आप स्पेशलिटी रखते हैं वो एक कोई स्कोप रखता है कोई एक फ़ील्ड है कि आपको जो है वो उसका एक हमेशा से जो है वो ऑडियंस का सपोर्ट मिलता रहे?
मतलब अभी तक वैसे परफॉर्मेंस हुई नहीं है हमारी मतलब कि आज है हमारी क्योंकि पहले इनकी थी सोलो परफॉर्मेंस थी तो इसलिए आज ग्रुप परफॉर्मेंस है इसलिए तो आज पता लगेगा क्या बनता है।
जी। ठीक ठीक। चलो ठीक है ठीक है ठीक ठीक।
वो हमको अपनी याद में हमको अपनी याद में ऐसा डुबो गए। चाहा था उनको पाएँगे, चाहा था उनको पाएँगे तो हम खुद ही खो गए। वो हमको अपनी याद में ऐसा डुबो गए।
दबई
डर तो है ही कि बाकी सब भी मेहनत ज़्यादा करके आए हैं और हमारी तो अभी एज भी कम ही है तो इसका तो दबाव रहता ही है।
जी। ठीक।